हम बनाएँगे बैंगन का भरता और बैंगन के भरता बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बैंगन और लिया है एक प्याज को बारीक कटा हुआ और ये दो हरी मिर्च बारीक कट कर मैंने लिया है और ये एक छोटी टमाटर मैंने यहाँ पे बारीक कट कर लिया है और ये अदरक लहसुन का पेस्ट। और यहाँ पे मैं जो मसाला इस्तेमाल करूँगी यहाँ पे मैंने लिया है। तो चलिए आप baingan bharta बनाने की रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस बैंगन का हम इसे इसे काट लेंगे। बैंगन को ऐसे काटे कि ये अलग ना हो और इसे दो फायदे हो। और ये देखिए इसके इसका भीतर खराब है या इसको देख जाएगी। तो अब हम क्या करेंगे, जो कट किया है इसके अंदर ये दो हरी मिर्च डाल देंगे। ये ऑप्शनल है, आप यूज़ कर सकते हो। और ये लहसुन दूंगी मैं। और ये हमने गैस ऑन कर लिया है। अब ये स्टैंड के ऊपर हम ये बैंगन रख देंगे। गैस को मीडियम फ्लेम पे हम इस बैंगन को पकने देंगे। और ये एक साइड पक रहा है, अब इस साइड में पकाऊंगी। गैस को मैंने हाई फ्लेम पे रखा है। और ये बैंगन जो है वो अच्छे से पक गया है। ये देखिए ये चारों तरफ अच्छे से पक गया है। अब हम क्या करेंगे, गैस को ऑफ कर देंगे और ये बैंगन को एक प्लेट में हम यहाँ से निकाल लेंगे। बैंगन को हमने ठंडा होने के लिए दो मिनट छोड़ देंगे। और ये बैंगन ठंडे हो गए हैं। अब हम क्या करेंगे, इसके छिलके ऐसे निकाल लेंगे। और ये बैंगन को हमने अच्छे से छिलका निकाल लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसके ये हिस्सा ऐसे काट देंगे। और ये छिलका निकालने के बाद आप इसको वॉश भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको वॉश नहीं करूँगी क्योंकि वॉश करने से इसका टेस्ट कम हो जाता है। अब हम इस बैंगन को अच्छे से मैश कर लेंगे। ऐसे इसको मैश कर लें। और इसके अंदर ये लहसुन और हरी मिर्च भी आप देख सकती हो, इसको ऐसे मैश कर दे बैंगन के साथ, इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा होता है। और ये हमारा बैंगन मैश करना हो गया। अब हम इसको अलग रख देंगे। तो अब हम चलते हैं इसके रेसिपी बनाने की प्रोसेस में। इसके लिए मैंने गैस पर एक कढ़ाई चढ़ा दिया है। कढ़ाई को गर्म होने देंगे और मैं डाल दूँगी यहाँ पे थोड़ी सी तेल। तेल को गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। तेल गर्म हो गया। अब हम डाल देंगे इसमें ये जीरा। जीरा को अच्छे से फ्राई होने दें। यहाँ पे और हम यहाँ पे डाल देंगे ये प्याज बारीक कटा हुआ, इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। और हम डाल देंगे यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट। आप घिसा हुआ इस्तेमाल कर सकते हो, ये मैंने घिसा हुआ इस्तेमाल किया है। इसको अब अच्छे से फ्राई करेंगे।
और ये हरी मिर्च डाल देंगे। याद रहे, मैंने बैंगन के अंदर भी हरी मिर्च डाल दिया था। थोड़ी कम करके डाल देंगे। छोड़ दें इसके दो मिनट तक, इसको फ्राई होने तक। गैस को मैंने लो फ्लेम पे रखा है। और ये आधी मिनट बाद प्याज और लहसुन अदरक के साथ अच्छे से पक गया है। अब हम गैस के फ्लेम लो कर देंगे और ये सूखा मसाला ऐड करेंगे। यहाँ पे मैं डाल दूँगी थोड़ी सी हल्दी पाउडर और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, आप जितना तीखा खाते हैं, और ये थोड़ी सी धनिया जीरा का पाउडर। और इसको अच्छे से मिला देंगे। इसको आधी मिनट के लिए हम इसे फ्राई करेंगे क्योंकि मसाले के जो कच्चेपन है वो baingan bharta में ना लगे। आधे मिनट बाद ये मसाला अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब हम डाल देंगे ये टमाटर। इसको अच्छे से मिलाऊँगी। टमाटर को टमाटर को हम दो से तीन मिनट पकाएंगे ढककर। गैस को मैंने लो फ्लेम पे रख दिया है। तो तीन मिनट बाद हम कवर खोलेंगे और ये देखिए टमाटर प्याज के साथ अच्छे से पक गया है, ये आप देख सकते हो। अब हम यहाँ पे मैश किया हुआ बैंगन डाल देंगे, मिला देंगे इसको मसालों में। और ये मैंने बैंगन का मसाला के साथ अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम डालेंगे यहाँ पे नमक। नमक मैंने इस्तेमाल नहीं किया था, तो अब हम यहाँ पे नमक डाल देंगे और इसको अच्छे से मिला देंगे। नमक डालने के बाद हम इसको लो फ्लेम पे बैंगन का लगातार एक मिनट ऐसे भूनेंगे। और ये हमारा baingan bharta तैयार है। अब गैस को हम ऑफ कर देंगे और ये प्लेट में हम इसको सर्व करेंगे। एक प्लेट में हम इसको सर्व कर रहा हूँ। और ये हमारा baingan bharta तैयार है। आप इसको गर्मा गर्म रोटी या पराठे के साथ इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो नीचे दिए गए लाइक का बटन के क्लिक कीजिए और मेरे चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए।